हेलो फ्रेंट्स आज हम आईए सीखते हैं कुछ ऐसे प्रेसर पॉइंट्स तो जब मारा पहला प्रेसर पॉइंट होता है वह है पैदी कॉल्डियम यह पॉइंट आपके एठेली से एक इंच निच्चे स्थित होता है यह इस स्थान पे आप एक इंच गिनेंगे और इसके बाद यहां पर उठा रखेंगे और उसके बाद उसको एक सेगेंड के लिए प्रेस करेंगे फिर रिलक्स करेंगे उसके बाद फिर से प्रेसर लगाएंगे उसके बाद फिर रिलक्स करेंगे उसके बाद फिर प्रेसर ल से खतम हो जाएगा आपकी बेचननी उल्टी सरकादार्द जैसे रोगों में हमें लाब मिलता है जो हमारा अगला प्रेसर पॉइंट है वो है जोइनिंग डे वैली यह पॉइंट तरजनी उंगली के और अंगुठे के बीच में श्तित होता है यह वाड़ा तरजनी उंगली आपकी यह वाली उत्ति है और उसके बाद आपका अंग उठा इसके बीच में जो हमारा स्पेस बसता है वहां कि उसके दोनों बेच्चों बेच श्तित होता है यह देखिए आपको किस तरह दबाना है इसको अब वही परिकरिया करेंगे एक सेगड़ी इसको दबाएंगे फिर रिलाक्स फिर दबाएंगे फिर रिलाक्स फिर दबाएंगे यह दबते वक्त आपको हलका सा दर्द मैसूस होगा लेकिन आपको इससे कोई नुकसान नहीं होता है इसको दबाने से हमारे जोडों का दर्द गर्दन का दर्द दात का दर्द कंदे का दर्द सर का दर्द और माईग्रेन डूर होता है इसे दबाने से कब्ज में भी रात मिलती है हमारे जो जैरिले पदार्थ जो हमारे शरीर के अंदर होते हैं वो इससे बार निकल जाते हैं और दर्द निवारक के लिए ये सबसे बड़ा अच्छा बिंदू है जो हमारा आगला जो प्रेसर टिख्के के वप पर विर्कूलह अलके ऐत्टों से उसको पंदरा से 20 बार कि उसके अधे करें इसको दबने से हमाई जो लाब होते हैं वह अति पहला हमारी थकान उत्र चाह्ती आपके थर्ड आई वारे स्थान को दबाने से आपकी ठकान दूर होती है आपको जिस बंदे को नींद ना आती हो जिस किसी को भी नींद नहीं आती हो तो यह हमारे नींद दिलाने में सायक होती है यह आपकी यादास को बढ़ाती है और सरदर्द को भी दूर करता है आखों म आपने चीखे कि कुछ प्रेशर पॉइंट